Hello students, welcome back to Simply Tutor classes. So our today's topic is public speaking. जैसा कि अभी हमने लास्ट लिसनिंग चैप्टर अपना कंप्लीट किया, आगे हम बढ़ेंगे Public Speaking के साथ। स्पीकिंग के बारे में तो हर कोई जानता है, स्पीकिंग मतलब बोलना। अब Public Speaking मतलब लोगों के सामने बोलना। अब Public Speaking अगर हम बोलें तो एग्जैक्टली होगा क्या? Addressing and gathering for a specific purpose. किसी स्पेसिफिक पर्पस को एड्रेस करना, गैदरिंग को एड्रेस करना, उसे हम क्या बोलेंगे? Public Speaking. For example, for example आप देख सकते हैं कि ये जैसे कि आ, आ, ऐसा पॉइंट मैं आपको बताऊंगी जिसके ज़रिए आप बहुत इजीली समझ जाएं। लार्ज लार्ज गैदरिंग्स होती हैं ड्यूरिंग इलेक्शन, जिसमें नेता लोग भाषण देते होते हैं और ऑडियंस सुन रही होती है, तो वो क्या हो गया? Public Speaking का एक एग्जाम्पल हो गया। दूसरा एग्जाम्पल क्या है कि सेमिनार हो रहा है, सेमिनार में स्पीकर बोल रहा है और जो बाकी ऑडियंस है वो उस चीज़ को सुन रही है, तो वो भी क्या हुआ? Public Speaking. अब देखिए एक और मीनिंग हो सकता है methods of delivering the presentation in public. Public में आ, अपने मैसेज को डिलीवर करना और प्रेजेंट करना, that is called Public Speaking. अब हम बात करेंगे कि कौन-कौन सा मेथड हम यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग Public Speaking, हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले डू नॉट रीड। अगर आप रीड करोगे किसी को संबोधित करते वक्त, किसी के सामने स्पीच देते वक्त, तो क्या वो इम्प्रेसिव होगी स्पीच? नहीं। तो आपको क्या करना है, अपने ही लैंग्वेज में, अपने ही वर्ड में, ऐसे कि आप दूसरे को एक तरह से समझा रहे हो, इस तरीके से आपने अपनी बात सामने वाले के सामने रखनी है। सेकंड, यूज यू एटीट्यूड। क्या यूज़ करना है? You attitude for yes yes response. हमें क्या चाहिए होता है सामने वाले से? यस यस रिस्पॉन्स। तो मैं आई एटीट्यूड यूज़ करके बात नहीं करूँगी कि मैं ऐसे मैं वैसे, हम वर्ड यूज़ करना है वहाँ पर, यू वर्ड यूज़ करना है, ठीक है। और सबसे पहले स्पीच स्टार्ट करते वक्त आउटलाइन दे देनी है कि आप आज के सेमिनार में क्या-क्या डिस्कस करने जा रहे हो, क्या आपका टॉपिक रहेगा, उसमें क्या-क्या चीज़ें बताई जाएंगी। उसके बाद जैसे ही एक टॉपिक ख़त्म होता है, पहले ही बता दीजिए कि नेक्स्ट आप क्या बताओगे। एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट होता है इंफॉर्मेशन का Public Speaking में, जिसके अंदर सबसे पहले आपका आ जाता है इंट्रोडक्शन पार्ट, देन आ जाता है आपका मेन बॉडी पार्ट। जब हम मेन बॉडी पार्ट की बात करते हैं तो उसके अंदर क्रोनोलॉजिकल पैटर्न भी होता है एंड स्पाशियल पैटर्न भी होता है। क्रोनोलॉजिकल पैटर्न जो होता है जनरली कॉज एंड इफेक्ट की रिलेशनशिप बताता है कि क्या रीज़न रहा जिसकी वजह से ये हुआ, तो एक कारण है और दूसरी उसकी क्या है, वजह है। नेक्स्ट है स्पाशियल। स्पाशियल किससे रिलेटेड होता है? Generally related to the geographical location की जैसी लोकेशन होगी उसके अकॉर्डिंग ही हमारा क्या होगा, स्पीच का पैटर्न होगा कि अगर within a room you have to give a speech then you use such techniques which are useful in that room, but if you are Addressing a webinar then proper technique or proper technology should be with you. Next, we come on the topic that is the voice modulation. Voice modulation plays an important role uh, in speaking. How? देखो, आप सिर्फ बोलते रहो बिल्कुल स्टिफ खड़े होके, क्या वो इम्प्रेसिव होगा? नहीं। आपको अपनी body language का यूज़ भी करना है स्पीकिंग के वक्त, मतलब आपको अपना हैंड मूवमेंट यूज़ करना है, हैंड मूवमेंट के साथ साथ आपको आई मूवमेंट यूज़ करना है, आई कॉन्टेक्ट यूज़ करना है, that is called voice modulation. उसके बाद हम बात करेंगे uses and advantages of voice modulation, जिसके अंदर वॉइस मॉड्यूलेशन का हम अगर मैं बात करूँ कि वॉइस मॉड्यूलेशन क्या होता है, voice modulation generally is related to voice modulation, change in your voice, change in your tone, change in your pitch, कि आपने कहाँ पर कौन सी पिच यूज़ करनी है, कौन सी टोन और किस कितनी आ, कितनी गहरी आवाज़ में आपने बात करनी है। तो जनरली तीन चीज़ों से रिलेटेड होता है voice modulation. I again repeat, your voice, your pitch, your tone. तो ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। अब मैं बताऊंगी आपको वॉइस मॉड्यूलेशन की यूजेस या एडवांटेजेस क्या हो सकती हैं। जनरली वॉइस की पिच क्या होनी चाहिए। जनरली हमने किसी को बहुत ही पोलाइटली बात करना है तो पिच क्या होगी, लो होगी, ठीक है। वहीं पर हमने किसी से बहुत हार्शली बात करना है या बहुत कुछ इफेक्टिव हमें बताना है तो वहाँ पर पिच क्या होगी, हाई होगी। उसके बाद हमने स्पीड पर भी ध्यान रखना है कि हमारी स्पीड कैसी होनी चाहिए। अगर बहुत ही तेज़ तेज़ बोलते जाएंगे रेलगाड़ी की तरह, क्या सामने वाले को समझ आएगा? नहीं। वोकल क्वालिटी भी देखना है कि वोकल क्वालिटी कैसी है और फ्लो ऑफ स्पीच, उसका भी ध्यान रखना है। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, पारा लैंग्वेज। पारा लैंग्वेज क्या होता है? जो body language की हम बात कर रहे थे ना, non verbal aspects of the spoken words are known as para language. Non verbal जहाँ बोल कर नहीं, लेकिन हम अपने बॉडी मूवमेंट्स के थ्रू इस तरीके से दिखाते हैं कि हम अपनी स्पीच को और अच्छे से इम्प्रेसिव बना सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे एडवांटेजेस की। एडवांटेजेस क्या क्या होती हैं? जनरली पारा लैंग्वेज की अगर आप एडवांटेजेस की बात करो कि ओरल कम्युनिकेशन को और इफेक्टिव बना देता है। ओरल कम्युनिकेशन को कैसे इफेक्टिव बनाएगा? अगर आप अपने बॉडी मूवमेंट्स के साथ करोगे, आई कॉन्टेक्ट प्रॉपर मेंटेन करोगे, फेशियल एक्सप्रेशन का यूज़ करोगे, हैंड मूवमेंट यूज़ करोगे, तो आपका क्या हो जाता है, कम्युनिकेशन और बेटर बन जाता है। बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, lot to learn, judgement easily जज कर सकते हो। कई बार किसी के फेशियल एक्सप्रेशन कुछ और होते हैं और बोल कुछ और रहा होता है, तो आप इजीली उसका झूठ पकड़ सकते हो। जनरली किसी की पोजीशन को भी इंडिकेट करता है कि आप कैसे बैठ रहे हो, कैसे खड़े हो रहे हो, वो आपकी पोजीशन को इंडिकेट करेगा। अगर हम डिसएडवांटेजेस की बात करें तो generally it is not complete in in itself कि ये क्या है, पारा लैंग्वेज के अपने आप में कंप्लीट है, हम सिर्फ बॉडी मूवमेंट यूज़ करते रहे, बोलें कुछ ना, क्या सफिशिएंट है अपने आप में? नहीं। तो क्या करना पड़ेगा कि इसको सफिशिएंट बनाने के लिए वोकल के साथ साथ body language दोनों ही यूज़ करने पड़ेंगे, अदर एलिमेंट्स भी यूज़ करने पड़ेंगे और डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी क्या है, अलग अलग एरिया में अलग अलग बॉडी सिंबल्स का जो भी एक्सप्रेशन हम यूज़ करते हैं उसका मीनिंग अलग अलग होता है। तो जैसा हमारा सिचुएशन होगा, जैसा कल्चर है, उसके अकॉर्डिंग ही बॉडी मूवमेंट्स यूज़ करने होंगे। उसके बाद हम बात करते हैं फैक्टर्स और elements of a good presentation कि फैक्टर्स क्या-क्या होंगे और एलिमेंट्स क्या-क्या होंगे। एक अच्छी प्रेजेंटेशन में कौन-कौन से एलिमेंट्स को आप ध्यान में रखोगे, तो क्या-क्या एलिमेंट्स हो सकते हैं, क्या होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग, आप लोग बता सकते हैं। सबसे पहले देखिए, कॉन्फिडेंस का होना बहुत ज़रूरी है। अनटिल एंड अनलेस आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होगा, आप अपनी बात सही होते हुए भी सामने वाले के सामने नहीं रख पाओगे। तो कॉन्फिडेंस एक आत्मविश्वास कि आप सामने वाले को अपनी बात सही तरीके से बता सकते हो, वो बताना ज़रूरी है। नेक्स्ट, सिंसियरिटी, कि जो आप बताने जा रहे हो सिंसियरली, ऐसा ना हो कि आप एक स्पीच दे रहे हो, ऐसा ना हो कि आप उसके अंदर बार-बार क्या करते रहो, आप उसे मजाक की तरह ही लेकर चले जाओ। सिंसियर होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट होगा आपका थोरोनेस। थोरोनेस का क्या मतलब है कि जो आप बताओ डीपली बताओ, एक एक चीज़ बताओ, ऐसा ना हो कि कुछ मिस हो जाए। उसके बाद body language भी यूज़ करनी है, वॉइस का इफेक्टिव यूज़ करना है। जैसे कि मैंने वॉइस का यूज़ करने में बताया था आपको कि आपकी टोन सही होनी चाहिए, आपकी वॉइस सही होनी चाहिए, आपकी पिच और आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करके रखना है। इसके साथ ही हमारा ये टॉपिक Public Speaking यहीं पर ख़त्म होता है। इसके साथ हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.